हेलो दोस्तों, मैं हूं manish chaurasiya और आप देख रहे हैं fact affairs. CBI द्वारा Manish Sisodia को दिल्ली एक्साइज पॉलिसी केस में अरेस्ट कर लिया गया है। अभी हाल ही में इनसे आठ घंटे पूछताछ की गई थी, उसके बाद इनको अरेस्ट कर लिया गया है और इनसे जो पूछताछ है वो काफ़ी लंबे समय से की जा रही थी और 19 फरवरी को भी बुलाया गया था, लेकिन इन्होंने दिल्ली बजट के निर्माण के लिए कुछ टाइम मांगा था, जिसके चलते सीबीआई ने इनको ग्रांट दी थी। दोस्तों, Manish Sisodia को आप जानते ही होंगे, ये दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं और साथ में ये फाइनेंस मिनिस्टर भी हैं और इनके चर्चे राजधानी में बहुत हैं, क्योंकि इन्हों इन्हों का कहना है कि जो हम सरकारी स्कूल है वो सुधार रहे हैं और अच्छा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आप लोगों को पता ही होगा कि ये आम आदमी गवर्नमेंट से बिलोंग करते हैं और वही आम आदमी पार्टी जिस पर काफ़ी लंबे समय से आरोप लगे हैं घोटाले के, जब से उसका निर्माण हुआ है, इसको करप्ट पार्टी भी कहा जाता है। अब Manish Sisodia के अरेस्ट के चलते अब राजनीति में भूचाल सा आ गया है। अब जो केंद्र और दिल्ली है उसके बीच में संघर्ष छिड़ गया है। आ, दिल्ली का कहना है कि जो केंद्र है वो बिना वजह ही Manish Sisodia को गिरफ्तार कर रहे हैं और बिल्कुल ही वो ने, नेक इंसान है। और वहीं केजरीवाल का भी कहना है कि ये डर्टी पॉलिटिक्स है जो केंद्र यानी जो बीजेपी है उनके साथ खेल रही है। वहीं आम आदमी पार्टी का कहना है कि ये लोकतंत्र के लिए एक बिल्कुल काला दिन है और ये भी कहना है कि जो बीजेपी है और सीबीआई द्वारा लाखों बच्चों का जो भविष्य सुधार रहे थे Manish Sisodia, उनको अरेस्ट कर लिया गया है। Manish Sisodia के अलावा भी कई सारे नेताओं को अरेस्ट किया गया था, क्योंकि जब वो सीबीआई के दफ्तर जा रहे थे तो विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, जिसके चलते संजय सिंह है और उनके अलावा बत्तीस और जो नेता थे उनको भी अरेस्ट कर लिया गया था। वहीं सिसोदिया का कहना है कि मेरा एक लड़का है जो पढ़ रहा है और मेरी वाइफ है जो घर पर अकेली रहती है और बीमार है, तो जो आम आदमी पार्टी है उनको ही मेरा मेरी वाइफ या फैमिली का ख्याल रखना पड़ेगा। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि जो दिल्ली है एक पूर्ण राज्य नहीं है, मतलब इसको जो पूर्ण राज्य का दर्जा वो अभी तक प्राप्त नहीं है। तो यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर होता है, तो जो गवर्नमेंट होता है और जो लेफ्टिनेंट गवर्नर होता है या उपराज्यपाल होता है, उनके बीच जो संघर्ष है हमेशा बना रहता है, चाहे वो किसी भी मुद्दे पे हो। अभी हाल ही में जो दिल्ली के उपराज्यपाल हैं और आम आदमी पार्टी है उनके बीच भी संघर्ष चल रहा है, जैसा कि अभी हमें देखने को मिला सीबीआई द्वारा जो Manish Sisodia उनको अरेस्ट कर लिया गया है। तो जो लिक्विड पॉलिसी है दो हज़ार इक्कीस बाईस में लाई गई थी, जिसमें आठ सौ उनचास लिक्विड ब्रांड्स को इंक्लूड करा था और आ, कुछ सरकारी ब्रांड्स थे जिनको शॉप्स थी उसको बंद करना था और वहीं प्राइवेट जो सेक्टर है या प्राइवेट प्लेयर्स है उनके लिए आ, जो पाथ ओपन करना था। इस पॉलिसी में ऐसा क्या खास था, तो आइए जानते हैं। इस पॉलिसी में ये कहा गया था कि जो वेंडर्स हैं या जो बायर हैं वो अपने मनपसंद जो ब्रांड चाहते हैं वो ख़रीद सकते हैं और बेच भी सकते हैं।
वहीं ये भी अलाउ करा करा गया था कि जो होम डिलीवरी है वो भी की जाएगी, यानी जो आ, कोई घर पे मंगवाना चाह रहा है शराब को या जो वाइन है उसको भी आ, कर सकते हैं। ये पॉलिसी ये भी अलाउ करती है कि जो शॉप्स होती हैं कमर्शियल एरिया या जो रोड्स होते हैं या जो लोकल एरिया वहाँ पे इसको खोल सकते हैं। साथ में ये भी कहा गया था कि जो दुकानें इस तरीके से बनाई जाएँगी लोगों को लंबी लाइन में खड़ा होना नहीं पड़ेगा और जल्दी से ही उनको जो वाइन है वो मिल जाएगी। साथ में जो शॉप्स होंगे उस उनको अच्छे से डेकोरेट किया जाएगा जिससे जो लोग हैं अंदर जाएँ तो अच्छा फील करें और जालियों से उनको छुटकारा मिलेगा। जैसा कि पहले क्या होता था, जालियाँ लगी रहती थी, अब इससे लोगों को निजात मिलेगा और आसानी से वो खरीद सकते हैं। अभी जो जंग है केंद्र और दिल्ली सरकार के बीच में है और देखना होगा कि जो इसका असर है क्या होगा। क्या ऐसी ही जो बीजेपी है या जो बीजेपी गवर्नमेंट है वो दिल्ली सरकार पर ऐसे आरोप लगाते रहेंगे या फिर ये जो आरोप है क्या सच है या ऐसे घोटाले जो आम आदमी पार्टी है वो करती है, क्योंकि इससे पहले भी इन पर आरोप लगे हैं और बहुत संगीन आरोप लगे हैं। इन्होंने वाटर पर भी घोटाला करा था, ऐसे कुछ संगीन आरोप है और रिश्वत लेने के भी इनके कई विधायकों पर इल्ज़ाम है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।